नमस्ते, मैं kumar utpal, Limca book of world record holder, तीस पुस्तकों के लेखक। आज मैं शुरू कर रहा हूँ सिख धर्म और बिहार। सिख धर्म की शुरुआत कैसे हुई और उसके कितने गुरुओं, गुरु थे, उन सब के बारे में विस्तार से आज हम चर्चा करने जा रहे हैं। सब सिख धर्म में दस गुरु हुए हैं और उसके प्रथम गुरु जो हैं guru nanak हुए हैं। आ, सिख धर्म के जो प्रथम गुरु guru nanak हुए हैं, वह तीस वर्षों की अवधि में देश में पांच बार यात्रा किए और वह यात्रा करने अकेले नहीं किए, उनके साथ चार मित्र थे, मर्दाना, लहना, बाला और रातदास। यह पूछे जाते हैं परीक्षाओं में। bpsc और upsc के लिए यह बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि हर एक परीक्षाओं, चाहे सात पब्लिक सर्विस कमीशन है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, झारखंड प्रदेश लोक सेवा आयोग, राजस्थान लोक सेवा आयोग, आपको हरियाणा लोक सेवा आयोग, पंजाब लोक सेवा आयोग, ये सभी में यह प्रश्न पूछे जाते हैं, क्योंकि कई राज्यों से सिख धर्म का काफ़ी प्रत्यक्ष रूप से जुड़ाव रहा है। और बिहार में तो दसवें गुरु का जन्म स्थल ही रहा है पटना, पटना साहिब, जहां से मैं आपको पढ़ा रहा हूं, बतला रहा हूं। तो आप हम लोगों के लिए यह तो एक बहुत सुअवसर है, जहां की धरती पर दसवें गुरु का जन्म हुआ था। मैं आपको बता रहा हूं guru nanak, यह आप जो तस्वीर देख रहे हैं guru nanak जी का है। guru nanak जी यहाँ पर दिखलाई पड़ रहे हैं। इनकी पत्नी जो है सुलक्षणी हैं, माता सुलक्षणी हैं, और इनके पुत्र, दो पुत्र हैं, एक श्री चंद हैं। आपको यहाँ पर आपको श्री चंद आप देख रहे हैं यहाँ पर, और गोदी में जो है लक्ष्मी दास हैं। तो यह जब अपने अपने परिवार को छोड़ करके यह अपने धर्म के प्रति कृत संकल्पित हो करके यह चल देते हैं तीर्थ यात्रा पर। यह तीर्थ यात्रा तीस वर्षों की अवधि में पांच बार यात्रा करते हैं, इसीलिए इनके इनको उदासियाँ भी कहते हैं। और आपको एक बात बता दें, इन श्री चंद जो थे, जो सबसे बड़े पुत्र श्री चंद थे, वह उदासी संप्रदाय के प्रवर्तक है। मैं दिल्ली में आपको उदासी संप्रदाय का एक बहुत बड़ा मंदिर है जहाँ पर हमारे मित्र अमरेश जी वहाँ पर रहते हैं। मैं वहीं पर बगल में उसी को ध्यान में रख के उतरता हूँ और तब जाता हूँ। तो इसलिए मुझे उदासी संप्रदाय के बारे में मुझे बहुत कुछ जानकारी मिली वहाँ से। तो मैं आपको बता रहा हूँ, यह उदासी संप्रदाय के प्रवर्तक रहे श्री चंद, ध्यान रखिएगा। मैं आपको बतला रहा हूँ, इनके जन्म स्थल के बारे में भी पूछे जाते हैं। नानकाना साहिब है, जो नानकाना साहिब नानक के नाम से नानकाना साहिब हो गया, और वैसे यह तलवंडी में है और अभी पाकिस्तान में है। ना, नानक के नाम से इसका नाम हो गया नानकाना साहिब, तो आप ध्यान रखिएगा। मृत्यु इनके करतारपुर डेरा बाबा जो जगह है वहाँ पर हुआ था। पिता का नाम कालू जी था, माता का नाम तृप्ता देवी था और पत्नी का नाम सुलक्षणी, जिनके बारे में अभी हम चित्र में यही सुलक्षणी हैं, यहाँ पर guru nanak जी हैं। पुत्र श्री चंद हैं जो उदासी संप्रदाय के प्रवर्तक रहे। यह प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए आप ध्यान रखिएगा। और दूसरे पुत्र जो यहाँ पर गोदी में हैं, माता आपको माता सुलक्षणी के गोदी में हैं, वह लक्ष्मीदास हैं। जाति इनका खत्री था। प्रबोध प्राप्त हुआ था इनको जब यह दौलत खान लोदी के के समय में यह उनके नौकरी कर रहे थे, बहुत कम दिन ही किए, उसी समय इनको इनलाइटमेंट हुआ, मीन्स प्रकाश मिला इनको, दिव्य प्रकाश मिला। और यह जो प्रबोध है जिसको ज्ञान कहते हैं, इनलाइटमेंट कहते हैं, इनको ज्ञान मिला। और ज्ञान कहाँ मिला था तो काली बेन नदी के किनारे। यह प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे अन्य संतों के साथ हुआ था, जैसे बुद्ध को ज्ञान जो मिला था बोधगया में पीपल के वृक्ष के नीचे, वो भी नदी के किनारे था, तो इनका भी काली बेन नदी के किनारे है, या पूछे जाते हैं। कविता, इन्होंने कई कविता की किताब लिखी और कई आपको कविताएं लिखी। मैं आपको आगे बतलाऊंगा। इनकी कविताओं का संग्रह बाद में किया गया है, उस पर भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन सबसे पहले इनकी जपजी, सोहिला, दखनी ओंकार, आसादी बार, बारह माह, पट्टी सिद्ध गोहस्त, ये सब है इनकी कविता है, जिसको ध्यान में रखिएगा। उपाधि इनको हजरत रबुल मजीज मिला था, यह उपाधि ध्यान रखिएगा, क्योंकि यह उपाधि लोग कंफ्यूज कर जाते हैं कि यह guru nanak को मिला था, लेकिन यह जो आपको उपाधि है हजरत रबू रबुबुल मजीज इनको उपाधि मिली थी। मृत्यु आपको मैंने बताया है करतारपुर में पंद्रह सौ अड़तीस को, उनचालीस को, समझिए पंद्रह सौ उनचालीस को हुआ था। चौदह चौदह सौ उनहत्तर में इनका जन्म हुआ है। यह डेट आपको ध्यान पर होगा। मैं आपको बता रहा हूँ नानक पंथ ही यह चलाए थे और इन्हीं के शिष्य सिख कहलाए या इब्राहिम लोदी के समकालीन थे। और एक बात और आपको परीक्षाओं में पूछा जाता, आप ध्यान रखेंगे कि पानीपत की जो लड़ाई हुई थी 1526 में, वह पानीपत की आँखों देख आँखों से देखने वाले साक्षात गवाह के रूप में और सारी चीज़ों को देखने वाले guru nanak ही थे, नानक ही थे। इसको ध्यान में रखिएगा, यह परीक्षाओं में पूछे जाते हैं कौन उस समय पानीपत की लड़ाई को अपने आँखों से देखा था, तो वह guru nanak ही थे। इसको ध्यान में रखिएगा, यह पूछे जाते हैं। अपना उत्तराधिकारी लहना को जो है, लहना जो इनके लहना जो इनके साथ जो यात्रा में गए थे, अपने पुत्र को नहीं बना करके यह लहना को अपना उत्तराधिकारी बनाया, जो अंगद नाम से दूसरे गुरु बने। तो उस समय वंशानुगत नहीं हुआ था और इनके साथ घूमने वाले, यात्रा पर जाने वाले चार व्यक्ति थे। पहला मर्दाना, दूसरा लहना, तीसरा बाला, चौथा रातदास, चार आदमी रहे हैं। तो उसी में से लहना को इन्होंने अपना उत्तराधिकारी बनाया और जो अंगद नाम से दूसरे गुरु बने थे। इसको ध्यान में रखेंगे आप लोग, क्योंकि यह प्रश्न पूछे जाते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ अंगद जो बने थे लहना नाम से, और वह पंद्रह सौ उनचालीस से पंद्रह सौ बावन तक यह रहे। यह आपको guru nanak के शिष्य और जाति के खत्री थे। इन्होंने खादुर में गुरु गद्दी बनाई थी। खादुर एक जगह है जहाँ पर गुरु गद्दी बनाई थी। यही अंगद हैं जिनको लहना कहा जाता था। आपको guru nanak द्वारा चलाई गई लंगर सामूहिक भोज को व्यवस्था को नियमित कर दिया था। एक बात आपसे पूछा जाएगा, लंगर जो की व्यवस्था सबसे शुरू करने वाले कौन थे, तो guru nanak थे और इसको व्यवस्थित और नियमित कर दिए आपको ये अंगद जो लहना पहले कहलाते थे। मैं आपको एक बात कह दे रहा हूँ कि गुरु का जहाँ पर डेरा होता था वहाँ पर दूर दूर से सैकड़ों किलोमीटर दूर से पैदल, पहले बैलगाड़ी वगैरह जो भी साधन था उतनी साधन थी नहीं, लोग आते थे। तो इन लोगों ने देखा कि भाई ये लोग इतने दूर से आते हैं, तुरंत तो लौटने की व्यवस्था नहीं थी, तो रहेंगे तो खाएंगे कहाँ। तो इन लोगों ने खाने की व्यवस्था भी करवाया, निःशुल्क करवाया। और इसको खाने की जो सामूहिक भोज व्यवस्था की गई, जो सब गुरु के साथ सब लोग खाते थे और सब लोग धर्म और प्रवचन की बात सुनते थे और उसको पालन करते थे। तो इसलिए लंगर व्यवस्था शुरू की गई। आज तो हर जगह होटल वगैरह सब है, लेकिन उन दिनों तो कोई इस तरह की व्यवस्था नहीं थी और बड़ी दूर दूर से पैदल लोग या बैलगाड़ी से आते थे, जो तुरंत लौटने की व्यवस्था नहीं थी। तो उसमें ये लोगों ने एक बहुत अच्छी व्यवस्था शुरू की। आज भी वह व्यवस्था कायम है। आपको जब कभी भी किसी आपको शहर में जहाँ पर गुरुद्वारा है आप ठहर सकते हैं और वहाँ पर आपको निःशुल्क आपको खाने पीने की व्यवस्था मिल जाएगी। तो यह जो लंगर जो है आप बहुत शुद्ध शाकाहारी भोजन मिलता है, बहुत ही अच्छा लगेगा आपको। तो लंगर की व्यवस्था आपको यह पूछी जाती है परीक्षाओं में, वह guru nanak के द्वारा शुरू किया गया और अंगद जिनको लहना कहा जाता था उनके द्वारा यह और भी नियमित और अच्छी व्यवस्थाएं कर दी गई। <clears throat> मैं आपको बता रहा हूँ, अब हम अमरदास जो तीसरे गुरु थे पंद्रह सौ बावन से लेके पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में, जो यहाँ पर आप दिखला रहे हैं, यह गुरु अमरदास हैं, तृतीय गुरु हैं सिख के, या अकबर के समकालीन थे। इन इनकी गद्दी जो थी गोइंदवाल में थी। गोइंदवाल बहुत प्रसिद्ध जगह है, आपको कई बार इसकी चर्चा मैं करूंगा। यहाँ पर इन्होंने बावड़ी का निर्माण करा है, जिसके बारे में कहावत प्रचलित थी, इसकी पानी पीने से सभी रोग दूर हो जाते हैं, ठीक है ना। और इसमें इन्होंने यह इन्होंने नियम बनाया कि कोई भी व्यक्ति बिना लंगर में भोजन किए हुए गुरु से नहीं मिल सकता। इन्होंने गुरु अमरदास ने ऐसी व्यवस्था कर दी कि भाई कोई भी आदमी इतने दूर से आते हैं तो सबसे पहले भोजन और पानी की व्यवस्था होनी चाहिए। तो इन्होंने नियमित कर दिया कि हम उन्हीं व्यक्ति से मिल सकते हैं जो आपको भोजन पानी कर सके। पानी के लिए इन्होंने बावड़ी का निर्माण किया। जो आप तालाब देखते हैं, तालाब से बड़ा रूप होता है और उसमें सीढ़ी भी होती है, जो अगर ज़रूरत पड़े तो नीचे से हम पानी बाल्टी या अन्य साधनों के द्वारा निकाल सकते हैं। और बावड़ी काफ़ी नीचे तक जाती थी और काफ़ी बड़ा होता था, सीढ़ी उसमें रहती थी। तो बावड़ी जो होता है आपको तालाब जो आपको देखने का मौका मिलता है उसे बड़ा होता है। तालाब को तो नहीं कहिए, कुआं कहिए, कुआं, कुआं से बड़ा होता है बावड़ी होता है, इसको ध्यान रखिएगा। कुआं में उतरने की सीढ़ियां बहुत कम पाई जाती है, लेकिन यहाँ पर उतरने की सीढ़ियाँ होती है, पक्का पक्कीकरण होता है और पानी की बहुत बहुतायत में पानी का यहाँ पर उपभोग किया जाता है। तो बावड़ी का निर्माण कराया था, तो भोजन और पानी की इन्होंने सुविधा कराई थी। guru Amardas ने अपने उपदेशों को प्रचार प्रसार करने के लिए दूर के सिखों के गोइंदवाल गुरु साहब का प्रवचन सुनने के लिए आना मुश्किल था, स्वाभाविक था। उस समय मैं एक बार बार यह कहना चाहता हूँ, आज के परिवेश में मत आप सोचिए, उस समय बड़ी दूर दूर से लोग आते थे गुरु के उपदेश सुनने के लिए। आज तो बहुत सारे यू यूट्यूब हैं, बहुत सारे चैनल हैं जो आपके गुरु के संदेश आपके घर तक पहुंच जाता है। लेकिन उस समय गुरु से भेंट करना, उनके संदेश को जानना आपको तभी संभव हो सकता है जब वहाँ पर आप जाएंगे। तो जाने में बड़ी दिक्कत होती थी, आने जाने का बहुत ही साधन बहुत ही कम था, बैलगाड़ी वगैरह होती थी और कई महीनों लग जाते थे। तो उसमें इसलिए इन्होंने सोचा कि भाई आ, क्यों नहीं हम 22 गद्दियों का अमरदास ने 22 गद्दियों का व्यवस्था किया। वो गद्दी क्या था कि वहाँ पर जो इनके शिष्य लोग होते थे, जिनको महंत या मुखिया कहा जाता था, मंजीदार कहा जाता था, वहाँ पर जो धर्म के बारे में अच्छी ज्ञान रखते हों और सभ्य और सुसंस्कृत हों और वह सदाचारी हों, तो उन लोगों को इस 22 गद्दियों पर बैठाते थे और उनका प्रवचन वहाँ पर दिलवाते थे, लोगों को गुरु पाठ कराते थे, धार्मिक प्रवचन होती थी, गुरुवाणी की पाठ होती थी। और इस व्यवस्था को, ये 22 गद्दियों की जो व्यवस्था थी उसको manji pratha कहते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं गुरु के शिष्य हैं और यह जो है manji pratha आपको यहाँ दिखाई पड़ रही है। इस manji pratha वाला तस्वीर आपको दिखाई दे रही है, यह manji pratha है। और manji pratha से जो छोटे हैं, छोटे स्तर पर हैं, उसको पीढ़ी कहा जाता था। यहाँ पर पीढ़ी मैं आपको बता रहा हूँ। तो manji pratha आपको कई परीक्षाओं में पूछे गए हैं और पूछे जाएंगे, इसलिए manji pratha किन्हें किसने शुरू करवाया था? तो अमरदास जी ने शुरू करवाए थे, गुरु अमरदास जी जो तीसरे गुरु थे। और उनसे छोटी जो होती थी उसकी उप शाखाएं जो होती थी पीढ़ी होती। यहाँ पर भी सेम वही स्थिति थी। और इसके चलते 22 गदियों तो मुख्य मंजीदार लोग होते थे, लेकिन 22 के जो पीढ़ी होते हैं छोटे छोटे जगहों पर जो छोटे छोटे प्रवचन देने वाले गुरु के शिष्य होते थे वो लोग वहाँ होते थे, जिससे क्या होता था, धार्मिक धार्मिकता की बढ़ोतरी होती थी, समाज में धार्मिक प्रवृत्ति का संवर्धन होता था। तो यह एक बहुत अच्छी चीज़ शुरुआत किए थे। मुगल सम्राट अकबर इनसे मिलने स्वयं गोइंदवाल गए गए थे। तो अकबर जैसे महान शासक भी इनसे मिलने गए थे। और अकबर ने अमरदास की बेटी बीबी भानी के नाम कुछ ज़मीन भी दे दिए थे। अमरदास ने अपने दामाद व शिष्य रामदास को अपना उत्तराधिकारी बनाया। यही ये जो रामदास जी हैं, अमरदास जी हैं, ये अमरदास जी अपने दामाद जो हैं, अमरदास जी अपने दामाद को उन्होंने जिन जो शिष्य भी थे, दामाद भी थे, रामदास जी को बनाया है, चौथे गुरु बनाए हैं। और यह जो है, और अकबर जैसे महान सम्राट भी काफ़ी ज़मीन वगैरह दी थी इनको विकास करने के लिए। मैं अब आ रहा हूँ रामदास जी पर, जिनका पीरियड 1574 से 1581 है। ये मैं बार बार कह रहा हूँ, ये अकबर के भी समकालीन थे, अमरदास के दामाद थे। अकबर ने इन्हें 500 बीघा भूमि प्रदान किया था। इस ज़मीन पर इन्होंने रामदास जी ने ही अमृतसर नामक शहर बसाया था। अमृतसर आपको शहर बसाने वाले आपको आपको रामदास जी ही थे। और या, या पहले इस नगर का नाम रामदासपुर था। आप इस इन्होंने नगर निर्माण में धन की आवश्यकता के कारण अपने अनुयायियों को पैसा वसूलने के लिए भेजा। अनुयायियों को रामदासी और एवं व्यवस्था को मसंद गुरु रामदास के द्वारा शुरुआत किया गया था, मसंद व्यवस्था कहा जाता था। तो मसंद व्यवस्था यहाँ पर मसंद प्रथा है, यह जो हैं रामदास जी हैं, यह शुरुआत किए थे। मैं आपको बता दे रहा हूँ आपको कि यह आपको देखने जो आप देख रहे हैं, या आपको यहाँ पर यह आपको हरमंदिर साहब है और यह अमृतसर में है। इसको आप ध्यान रखेंगे। अमृतसर तालाब है यहाँ पर, ठीक है ना। तो आपको यह जो शहर जो अमृतसर है, अमृतसर वैसा शहर जो अमृत अमृत वाला शहर है और वह आपको सर मीन्स आपको तालाब होता है, तो अमृत वाला तालाब है या तो अमृतसर नामक शहर बसा है। बहुत सुंदर शहर है, आप जाएंगे तो बहुत ही यहाँ पर कूट कूट की धार्मिकता भरी हुई है, संतों की नगरी है। यह मैं आपको बता रहा हूँ रामदास जी हैं। यह आपका आप देख रहे हैं यहाँ पर जो यह मंदिर देख रहे हैं, यह मंदिर आपको दिखाई पड़ रहा है। यह मंदिर जो है सो आपको बहुत महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान रखिएगा। और यह जो है तालाब है, इसको भी ध्यान रखिएगा। तो यह जो है यह बहुत महत्वपूर्ण है और यह मसंद प्रथा है जिसके बारे में हमने आपको कहा था। मसंद मीन्स होता है आपको जो गुरुओं के द्वारा जो शिष्य हैं, जो चुने हुए नियुक्त जो शिष्य शिष्य हैं, वह जा कर के इस धर्म का प्रचार प्रसार करे और कुछ आर्थिक कलेक्शन भी करे, जिससे आपको आपको लंगर व्यवस्था है और इसका आपको संवर्धन हो सके, इसके लिए इन्होंने नियुक्त किया था। रामदास ने अपने तीसरे पुत्र अर्जुन को उत्तराधिकारी नियुक्त करके गुरु का पद पैतृक बना दिए थे। यही रामदास जी हैं जो अब अपने पुत्र को, तीसरे पुत्र को अर्जुन को उत्तराधिकारी नियुक्त कर अब गुरु का पद जो है सो आपको पैतृक बनवा दिए थे ये रामदास जी। मैं आपको बता रहा हूँ अर्जुन देव को सच्चा बादशाह कहा जाता है। रामदासपुर में अमृतसर और संतोषसर नामक तालाब निर्मित किए और इसी से बाद में इसका नाम अमृतसर हो गया। अमृतसर तालाब के मध्य में हरिमंदिर साहब का निर्माण करवाया गया। यही हरिमंदिर साहिब हैं, हरिमंदिर साहब हैं जो बहुत देखने में बहुत ही आकर्षक है। तो यहीं पर निर्माण यह अमृतसर ता, अमृतसर तालाब या तालाब के मध्य यह अवस्थित है। मैं एक बात आपको कहना चाह रहा हूं कि इसकी आधारशिला कादरी संप्रदाय के प्रसिद्ध संत मियाँ मीर द्वारा रखा गया था। इसको ध्यान रखिएगा क्योंकि यह बड़े पूछे जाते हैं, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई सिख धर्म के कादरी संप्रदाय के प्रसिद्ध संत मियाँ मीर द्वारा रखा गया था, इसको ध्यान में रखिएगा।
ये लोग सबसे बड़ी बात है कि ये लोग धार्मिक सहिष्णु थे। इन लोगों को, हाँ, कोई अगर विरोध करता है, इन लोगों पर अत्याचार करता है, तब ये लोग अपना आवाज़ उठाते हैं, तब तलवार उठाते हैं, नहीं तो ये लोग तो सहिष्णु होते हैं। संत, संत मीन्स सहिष्णु, जो सबकी सेवा कर सके वह संत होता है। तो मैं आपको बतला रहा हूँ, यह प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, बच्चे कंफ्यूज नहीं करेंगे। कादरी संप्रदाय के प्रसिद्ध संत मियाँ मीर द्वारा रखा गया था। अर्जुन देव ने तरन तारन और करतारपुर नामक नगर का निर्माण कराया था। ब्यास नदी के तट पर गोविंदपुर नामक शहर बसाया था। इन्होंने नगर के निर्माण के लिए अन, अपने अनुयायियों को पैसा वसूलने के लिए भेजा, जो मसंद और मेउरा कहे जाते थे। मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, मसंद प्रथा की शुरुआत जो है सो रामदास किए थे और इसी को और विस्तार में अर्जुन देव ने किया था। मसंद प्रथा अपने आदमियों के अनुयायियों को चंदा वसूलने के लिए भेजा था। इन्होंने अनिवार्य आध्यात्मिक कर लेना शुरू किया तथा अपने शिष्यों से कहा कि अपने आय का एक बटा दस भाग गुरु को अर्पित करें। इन्होंने guru nanak के उपदेशों को छोटी छोटी कविताओं को ग्रंथ में संकलन सोलह सौ चार ईस्वी को आदि ग्रंथ के रूप में किए थे। खुसरो को समर्थन देने के कारण जहांगीर ने सोलह सौ छह ईस्वी में इन्हें मृत्यु दंड दे दिया था, तो यह शहीद हो गए। और यह जो आपको बता रहे हैं, आपको यह रामदास जी का चित्र है। यहाँ रामदास जी मसंद प्रथा की शुरुआत किए थे, उनका है। और ये जो है सो आपको अर्जुन देव का चित्र है। यह आपको मैं बार बार कह रहा हूँ, हरिमंदिर साहिब का निर्माण जो है अमृतसर के तालाब में हुआ था, चारों तरफ पानी है और यह सुंदर हरिमंदिर साहिब का आपका टेम्पल है, इसको ध्यान रखिएगा। यह पूछे जाते हैं इसलिए मैं आपको बार बार कह रहा हूँ। मैं आगे आपको बतला रहा हूँ, आपके छठे गुरु जो हैं हरगोविंद हैं, सोलह सौ छह से सोलह सौ पैंतालीस इनका पीरियड है। इन्होंने सिख में सैनिक भावना पैदा की और सैनिक शिक्षा प्रारंभ की, स्वयं की रक्षा के लिए शस्त्र धारण की आज्ञा दी और यह इस तरह से सिख लड़ाकू जाति के रूप में परिवर्तित करने का कार्य किया। इन्होंने अमृतसर नगर की किलेबंदी कराई और यहाँ बारह फुट ऊंचाई अकाल तख्त का निर्माण किया। देखिए यह अकाल तख्त है, आपको यहाँ पर अकाल तख्त का निर्माण हरगोविंद ने कर हरगोविंद गुरु हरगोविंद ने करवाया था। हरगोविंद ने अपने शिष्यों को धन के बदले घोड़े और शस्त्र प्राप्त किए। इन्होंने शिष्यों को मांसाहार की आज्ञा दी। या अपने पिता को जुर्माना की रकम न चुकाने के कारण जहांगीर ने इन्हें दो वर्ष तक ग्वालियर के किले में कैद रखा। शाहजहां से तीन बार युद्ध में पराजित हुए। इन्होंने कश्मीर में कीरतपुर नामक नगर बसाया। 1645 में कीरतपुर में इनकी मृत्यु हो गई। यह आपको हरगोविंद, गुरु हरगोविंद जी का यह आपका चित्र है। हर राय आपको बतला रहे हैं 1645 से 1661। आपको इन्होंने भी शिष्यों को सैनिक शिक्षा प्रदान की है। शाहजहां के पुत्रों में उत्तराधिकार का युद्ध हुआ था। शामूगढ़ की पराजय के बाद दारा शिकोह इनसे मिलने आया था। इससे नाराज होकर औरंगजेब ने हर राय को दिल्ली बुलाया। वह स्वयं नहीं गए, अपने बेटे राम राय को भेजे। यही गुरु हर राय थे। राम राय ने कुछ ऐसे कार्य किए जिससे औरंगजेब प्रसन्न हो गया, लेकिन राम राय के कार्यों से गुरु हर राय नाराज हो गए और उत्तराधिकारी अपने छः वर्षीय बेटे हरिकिशन को बना दिए। तो यह जो है हरिकिशन जी हैं जो सोलह सौ इकसठ से सोलह सौ चौंसठ का पीरियड है। इनका अपने बड़े भाई राम राय से विवाद हो गया। राम राय ने देहरादून में एक पृथक गद्दी स्थापित किए थे। इनके अनुयायी राम राय के नाम से प्रसिद्ध हुए। हरिकिशन ने अपना उत्तराधिकारी तेग बहादुर को बनाया। हरिकिशन की चेचक से मृत्यु हो गई। यह हरि के गुरु हरिकिशन जी हैं। मैं आगे आपको बढ़ रहा हूँ। अब मैं आ रहा हूँ तेग बहादुर सोलह सौ चौंसठ से सोलह सौ पचहत्तर ईस्वी में। यह हरगोविंद के पुत्र थे। इनके समय में उत्तराधिकार के लिए विवाद प्रारंभ हुआ था। इन्होंने केंद्र अमृतसर के स्थान पर मखोवाली को बनाया था। अब अमृतसर के जगह यह मखोवाली को बनाया था। यही तेग बहादुर जी हैं, गुरु तेग बहादुर जी हैं। 1675 में औरंगजेब ने तेग बहादुर को दिल्ली बुलाया और इस्लाम धर्म स्वीकार करने को कहा। पाँच दिन यातनाओं के बाद इनकी हत्या कर दी गई। यह जो है तेग बहादुर जी का और अर्जुन देव जी की आपको मृत्यु हो गई मुगलों के कारण। तो इसको ध्यान रखिएगा तेग बहादुर जी। bihar में सिख धर्म पर मैं थोड़ा सा चर्चा करने जा रहा हूं, क्योंकि तेग बहादुर जी के बाद दसवें जो गुरु का जन्म होता है, पटना में इनका जन्म होता है। अब हम bpsc और बिहार से संबंधित जितने भी परीक्षाएं हैं उसमें यह निश्चित ही पूछा जाएगा। अभी तक तो है आपको upsc और अन्य परीक्षाओं के लिए था, लेकिन दसवें गुरु का बिहार bpsc से संबंधित मुख्य रूप से पूछा जाएगा और अन्य बिहार से संबंधित परीक्षाओं में पूछे जाएंगे। वैसे आपको upsc में भी पूछा जाता है, लेकिन बिहार पर आपका इसका इनका कंसंट्रेशन अधिक रहा है, इसलिए मैं इस पर थोड़ा विस्तार में चर्चा करने जा रहा हूँ। सिख धर्म का संबंध बिहार में बहुत पुराना रहा है। guru nanak द्वारा गया, राजगीर, पटना, मुंगेर, भागलपुर और कह, कहलगांव आदि की यात्रा किया था। guru nanak जी जो हैं आपको बतलाए हैं कि वह एक साल नहीं कई सालों तक पूरे भारत को पांच बार उन्होंने भ्रमण किया है। तो उन्होंने आपको गया भी आए थे, राजगीर भी आए थे, पटना भी आए थे, मुंगेर भी आए थे, भागलपुर आए थे और कहलगांव भी आए थे, ठीक है ना। इन सभी जगहों पर इन्होंने घूमा था guru nanak. इसलिए आपको खास करके पटना की बात मैं कह रहा हूँ, भागलपुर की बात कर रहा हूँ, यहाँ सभी जगह गुरुद्वारा आज भी है। guru nanak ने इस क्षेत्रों में धर्म का प्रचार प्रसार भी किए, अनेक शिष्य भी बनाए। सिखों के नौवें guru tegh bahadur का बिहार में पदार्पण सत्रहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में हुआ था। वे सासाराम गया से होते हुए पटना पहुंचे हुए थे। पटना प्रवास के दिनों में ही असम की ओर प्रस्थान करना पड़ा, जहां उन्हें सम्राट औरंगजेब की राजपूती सेनापति को सहायता देनी थी। इसलिए वे अपनी गर्भवती पत्नी गुजरी देवी को अपने भाई कृपाल चंद के पास पटना में ही छोड़ गए। इसके कुछ समय बाद ही पटना में 26 दिसंबर 1666 ईस्वी को गोविंद सिंह, जिनका बचपन का नाम गोविंद राय है, का जन्म हुआ था, जो आगे चलकर सिखों के दसवें guru gobind singh बने। और मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि इनके पिताजी की मर्डर माने मार दिए गए थे, यातनाओं के बाद औरंगजेब के द्वारा मार दिए गए, इसलिए नौवें वर्ष में 24 नवंबर 1675 ईस्वी में ही 9 वर्ष के आयु में ही गुरु बन गए। लगभग साढ़े चार वर्ष की आयु में बालक guru gobind singh पटना को छोड़कर अपने पिता की आज्ञा पर पंजाब से आनंदपुर के लिए गुरु पद ग्रहण करने हेतु प्रस्थान कर गए।
मैं आपको बता रहा हूँ अब जो सबसे महत्वपूर्ण है bpsc के विद्यार्थियों और बिहार के विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जाने वाले प्रश्न और विषय वस्तु है मुख्य रूप से गोविंद सिंह जी का। तो गोविंद सिंह जी का 1675 से 1708 ईस्वी तक इनका पीरियड है। ऐसे गुरु ऐसे गुरु जो गुरु होते हुए भी, संत होते हुए भी सिपाही भी हैं। या आप ये समझिए कि आपको एक तरफ यह संत हैं, एक तरफ सिपाही हैं, ठीक है ना। तो यह एक बहुत बड़ी चीज़ है। आ, इन आ, मैं इनके बारे में एक शब्द है जो बराबर कहा जाता है, इसलिए इनका नाम भी है संत सिपाही। दूसरा इनका एक और नाम है सरबंस दानी। सरबंस मीन्स अपने पूरे परिवार। आ, मैं एक चित्र आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये अपने पूरे परिवार आ, को समझिए कि न्योछावर कर देते हैं। आप देख रहे हैं इनके पिताजी, इनकी माताजी खुद अपने और इनके चार पुत्र सभी जो है आपको अपना जीवन त्याग देते हैं अपने समाज के लिए और मुगलों से के विरुद्ध आवाज़ उठाने के कारण यह जो है सो आपको यह पूरे के पूरे वंश जो है चार इनके पुत्र, माताजी, पिताजी और अपने खुद, इसलिए इनको सर्वंश दानी कहा जाता। पिता guru tegh bahadur यहाँ दिखाई पड़ रहे हैं, माता गुजरी देवी यहाँ दिखाई पड़ती है, guru gobind singh यहाँ पर आपको दिखाई पड़ रहे हैं, बेटे अजीत सिंह यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं, सबसे बे, बड़े बेटे जुझारू सिंह आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं और उसके बाद जोरावर सिंह यहाँ दिखाई पड़ रहे हैं, सबसे छोटे बेटे फतेह सिंह यहाँ दिखाई पड़ रहे हैं। तो पूरे वंश इनका जो है सो माता पिता अपने और चार पुत्र सभी जो हैं सो आपको आपको पूरे परिवार एक दानी की भांति अपना जीवन त्याग देते हैं और समझिए शहीद हो जाते हैं। तो इसलिए इनको ऐसा पूरे भारतीय इतिहास में मुझे देखने को नहीं मिला है। तो ऐसे महान आत्मा जो संत भी थे, सिपाही थे और सर्वंश दानी कहा जाता है, इसलिए यह आपका नाम जो है इस पर कई प्रश्न आपको आ सकते हैं, ध्यान रखिएगा। आपको सर्वंश दानी, पूरे परिवार के दानी, अपने आ, आपको आत्मोत्सर्ग करते हैं, आत्मार्पण कर देते हैं, आत्मा से अर्पण कर देना, आत्मोत्सर्ग कर देना अपने देश और अपनी भूमि, अपने आपको संस्कृति की रक्षा के लिए।
इनको कल गिद्धर, दशमेश पीठ, बाला वाले, कलगिया वाला, साहे साहिब ए कमल, मर्द अगमदा, आपे गुरु चेला, अमृत दा दाता, नीले दा दाता सवार, परम पुरुष का दासा, आनंद पूर दावासी, उच्च दा पीर, सच्चे पातशाह, बादशाह दरवेश, इतने नाम से यह जाने जाते हैं। ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। यह दसवें गुरु थे और इनका जन्म मैं बार बार कहना चाहता हूँ कि इनका जन्म जो है आपको पटना में हुआ था और आपको पटना साहिब जहाँ पर चार वर्ष तक ये रहे थे। ठीक है ना। इन्होंने मखोवाल के पास आनंदपुर नगर की स्थापना की है और यहाँ पर आपको वहाँ वहीं पर यह गद्दी स्थापित किए थे। मैं आपको आगे बता रहा हूँ, गोविंद सिंह जी की पत्नी का नाम, पहली पत्नी जो थी जीतू, माता जीतू थी और उनका नाम एक और नाम है माता सुंदरी। असल में जो पंजाब में एक ऐसा ट्रेडिशन है कि जो उनका नाम होता है पत्नी का वो तो रहता ही है, एक नाम अपने से दिया जाता है। तो इनका जो इनका नाम जीतू था और यह जो है देखने में अच्छी थी, इसलिए उन्होंने इनका नाम माता सुंदरी है। बहुत सारे किताबों में इनकी तीन शादियां दिया है, तो आप ये समझ लीजिए कि इनकी शादी जो है माता जीतू जी हैं, वह उन्हीं का नाम माता सुंदरी रखे थे guru gobind singh जी। इसको ध्यान रखिएगा। जिससे चार पुत्र हुए। पहले पुत्र जो आपको हम दिखा रहे हैं यहाँ पर अजीत सिंह जी हैं, दूसरा जुझारू सिंह जी हैं, तीसरा जो है जोरावर सिंह जी हैं और चौथा जो है फतेह सिंह जी हैं। और दूसरी इनकी जो पत्नी जो थी माता साहिब कौर हैं, जिनका नाम साहिब दीवान जी हैं। यह कुंवारा दौला है, मदर ऑफ खालसा है। असल में आपको मैं बता दे रहा हूँ, ये जो थे इनके पूरे परिवार, माता साहिब कौर जी का पूरा परिवार, भाई, दो दो भाई, इनके पिताजी सभी आपको गो, गोविंद guru gobind singh के बहुत ही मानते थे और उनके प्रवचन सुनते थे। तो उनके बचपन से ही गुरु के प्रति समर्पण आ गया। तो जिस तरह से मीरा कृष्ण भगवान को अपना पति के रूप में ध्यान रखती थी, उसी के तरह ही यह पति के रूप में मानते थे। लेकिन guru gobind singh को जब यह ज्ञात हुआ तो उन्होंने कहा कि मेरी शादी तो हो चुकी है, मैं तो शादी कर नहीं सकता हूँ।
तब लेकिन यह जो है उनको कहा कि कोई बात नहीं है, आप हमारे पुत्रों का तो माता नहीं बन सकेगी, लेकिन मेरी पूरे विश्व में जो खालसा जो हम पंथ बना है उसकी मदर है, इसीलिए मदर ऑफ खालसा इनको कहा जाता है। और यह कुमारा दौला है, मीन्स यह शादी नहीं किए थे, लेकिन ये पति के रूप में मानते थे, उन ये भी अपने पत्नी के रूप में दर्जा दिए, लेकिन वह कभी भी शारीरिक संपर्क नहीं हो सका। यह एक भावना के प्रति जिस तरह से मीरा कृष्ण के प्रति थी उसी तरह से इनका भी आपका, इसीलिए इनको कुमारा दौला कहा जाता है, मदर ऑफ खालसा। उन्होंने कहा था कि आप मेरे पुत्रों को आ, माता तो नहीं बन सकेंगी, लेकिन आप पूरे खालसा की माँ होंगी, तो इसीलिए इनको मदर ऑफ खालसा की उपाधि दी गई। मैं आपको बता रहा हूँ कि 1608 ईस्वी में गुरु की जब मृत्यु हो जाती है तो इनको बिहारवासी माता साहिब कौर और साहिब दीवाने जी के प्रति काफ़ी सहयोगात्मक रुख अपनाया। गोविंद सिंह को सिरमौर के शासक मेदिनी प्रकाश ने अपने यहाँ आमंत्रित किया, इसलिए यह सिरमौर पहुँचे और इन्हें पहाड़ी क्षेत्र बहुत पसंद आया था, इसको ध्यान रखिएगा। और इसीलिए पाउंटा हिमाचल प्रदेश नामक स्थल की स्थापना की। पाउंटा में ही गोविंद सिंह ने सेनापति के रूप में हजारों शिष्यों को सैनिक प्रशिक्षण दिया, सिखों को लड़ाकू सैनिक बना दिया। यह मर्म मर्मज्ञ भाषाविद भी थे, यह कई भाषाओं के जानकार थे। आपको बता दें संस्कृत, हिंदी, ब्रज, गुरुमुखी, उर्दू और फारसी के भी बहुत बड़े ज्ञाता थे। इन्होंने कई ग्रंथ की भी रचना की है। आपको बता देते हैं guru granth sahib को इन्होंने पूरा किया है। पाउंटा में कृष्ण अवतार नामक ग्रंथ की रचना की है। दसम ग्रंथ की पांडुलिपि का प्रथम पत्र प्राचीन भारत की संत और सैनिक परंपरा की कथाएं हैं। कितनी कितने महान ये थे कि संत और सैनिक दोनों की परंपराओं को लोगों को पढ़वाया, लोगों को जनवाया कि अगर हमारे पास कोई विरोधी अस्त्र लेकर आ रहे हैं तो हम अस्त्र का भी प्रयोग कर सकते हैं, शस्त्र का प्रयोग कर सकते हैं और शास्त्र का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो इन्होंने शस्त्र और शास्त्र को यह ध्यान करवाए। आपको अग्रतः सकलम शास्त्र पृष्ठतः सशिरम धनु, यह कहा भी जाता है संस्कृत में। तो यह जो है आपको संत और सैनिक की परंपराएं की कथाएं इसमें है, आप ध्यान रखेंगे। और वचित्तर वचित्तर नाटक जो है इनकी आत्मकथा है, गोविंद सिंह की आ, की सवाई जीवनी और आत्मिक वंशावली है। चंडी दीवार जो है आपको पाउंटा में ही इसका सोलह सौ चौरासी में चार रचनाएं किए अरूप और आदि शक्ति चंडी की स्तुति की गई है। जिस तरह से हिंदू धर्म में अभी दुर्गा पूजा का अवसर है, आ, कल दसवीं था बीता है, तो आपको बता देते हैं जिस तरह से हिंदू लोग माँ दुर्गा की स्तुति करते हैं, ठीक है ना, मार्कंडेय पुराण से ही दुर्गा सप्तशती निकली हुई है। तो यह जो है चंडी दीवार माने भगवती की आराधना करते हैं और उनकी स्तुति करते हैं, तो चंडी दीवार इसको कहा जाता है। जफरनामा, जफरनामा जो है सो आपका विजय की चिट्ठी इसको कहा जाता है। औरंगजेब को लिखते हैं क्योंकि जब इनके दो पुत्रों को बद्ध कर दिया जाता है तब इन्होंने लिखते हैं उसको। जाप साहिब निरंकार के गुणवाचक नामों का संकलन है। अकाल उस्ताद, अकाल पुरुख की स्तुति और कर्मकांड पर इन्होंने भारी चोट भी किया है। मीन्स हमारे समाज में जो कर्मकांड है उसको आ, ये गलत ठहराते हुए कर्मकांड को थोड़ा कम करते हुए आ, समाज को आगे बढ़ने के लिए संदेश देते हैं। शाहबाद हजारे स्वायस भी इनकी रचनाएं हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, श्रीनगर के शासक फतेह शाह ने इनके बढ़ते प्रभाव के कारण पहाड़ी प्रमुखों के साथ भगनी पर आक्रमण कर दिया। इस युद्ध में गोविंद सिंह विजय रहे। इस युद्ध के बाद गोविंद सिंह की सुरक्षा के दृष्टि से चार किले बनवाने के आदेश दिए। ये चारों किले आनंदपुर किरतपुर के मध्य स्थित है। मैं आपको यहाँ दिखा दिखा रहा हूँ, यह जो है माता जीतू हैं और इन जिनका नाम सुंदरी भी हैं, माता सुंदरी भी हैं। मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ, यह जो आपका पुस्तकें हैं, यहाँ पर आपको वचित्र नाटक है, वचित्र नाटक है, चंडी दीवार है और यह जफ़रनामा है। यह आपको जफ़रनामा है, इसको आप ध्यान देंगे। तो इतनी बातें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि यह इनकी ग्रंथ जो है बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आप ध्यान देंगे।
मैं आपको एक बात बतलाना चाह रहा हूँ कि बिहार वासियों ने इनके तीन सौ पचासवां वर्ष गांठ को, जन्मोत्सव वर्ष को प्रकाश वर्ष के रूप में मनाया और काफ़ी धूमधाम से मनाया। इकतीस दिसंबर से 5 जनवरी 2017 में काफ़ी धूमधाम से मनाया था, जिसमें लाखों सिख श्रद्धालु विभिन्न देशों से आए थे। पूरा बिहार इनकी सेवा के लिए तत्पर रहा, ठीक है ना, इसको ध्यान रखिएगा। 1708 ईस्वी में गुरु के मृत्यु के उपरांत उन्होंने मसंद व्यवस्था धार्मिक प्रतिनिधि को बिहार में भेजे। आगे चलकर को उन्होंने मसंद व्यवस्था जो गुरु रामदास के द्वारा शुरू किया गया था, अर्जुन देव के द्वारा काफ़ी विकास किया गया था, वह जो है सो उसको इन्होंने समाप्त कर दिया और उसके जगह इन्होंने खालसा की शुरुआत कर दिया। तो आपको मसंद व्यवस्था की शुरुआत गुरु रामदास ने किया और अर्जुन देव ने उसका विकास किया था और अंत जो किए थे गोविंद सिंह। क्यों किए थे? उन्होंने देखा कि बहुत सारे लोग इसका जो चंदा कलेक्शन होता है उसका दुरुपयोग कर रहे हैं, तो इसके लिए उन्होंने कहा कि नहीं, ये व्यवस्था खत्म हो जानी चाहिए। मैं आपको खालसा पंथ की शुरुआत कैसे किए उस पर मैं आपको चर्चा कर रहा हूँ। खालसा अरबी शब्द खालिश मतलब शुद्ध होता है। गोविंद सिंह ने सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी को खालसा पंथ की स्थापना की है। वैसाखी के अवसर पर इन्होंने सभी अनुयायियों को केसगढ़ आनंदपुर साहिब बुलाए। यहाँ बड़े नाटकीय ढंग से सभी की परीक्षा ली। उन्होंने कहा कि आप सब जो अपना जीवन को आत्मोत्सर्ग कर सकते हैं आप आइए। तो उन्होंने क्या किया, एक टेंट गड़ा हुआ था, उसमें आपको तलवार से ले गए और उस व्यक्ति को भी ले गए और उसको आपको क्या किए कि बाहर निकले तो तलवार में खून लगा हुआ था। तो कहे कि दूसरा कौन व्यक्ति है कि आकर के अपना जीवन बलिदान कर सकता है। दूसरा भी इसी तरह से दूसरे व्यक्ति को टेंट में ले गए, फिर बाहर निकलते हैं तो तलवार में खून लगी हुई थी। इस तरह से वह पांच लोगों को बुलवाए और वह जो है उन्होंने कहा कि जो आदमी अपना जीवन बलिदान कर सकता है यही panch pyare होंगे। तो वह पांच आदमी को वह पंच प्यारे कहे, क्योंकि वह बलिदान कर नहीं रहे थे, वह केवल परीक्षा ले रहे थे, छद्म परीक्षा, छुपे रूप में वह जानना चाह रहे थे कि यह कैसे अपने जीवन को आत्मोत्सर्ग करने के लिए वह आ सकता है, बलिदान कर सकता है। तो इसमें पांच व्यक्ति आपको सेलेक्ट हो गए और उसमें पहला व्यक्ति जो थे लाहौर के दयाराम खत्री थे, दिल्ली के जाट धर्मदास थे, द्वारका के दर्जी मोहकम चंद्र छिम्बा थे और आपको जगन्नाथ के हिम्मत भीवर थे और बीदर के नाई साहब चंद्र थे। इन्हें panch pyare कहा गया। इन्हें अमृत पिलाया और खुद पिया और उसके बाद से यह खानदे दिल पहुल कहा जाता है इस अवसर को। आप देख रहे हैं यहाँ पर ये पांचों पंच प्यारे हैं। मैं नाम आपको बता देता हूँ फिर से आपको। लाहौर के दयाराम खत्री हैं, दिल्ली के जाट धर्मदास हैं, तीसरा द्वारिका के दर्जी मोहकम चंद्र छिम्बा हैं, चौथा जगन्नाथ के हिम्मत भीवर हैं और बीदर के नाई साहब चंद्र हैं। यहाँ पर guru gobind singh जी हैं और इनकी आपको जो आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको उनकी दूसरी पत्नी यहाँ पर हैं जो अमृत अपने भी अमृत की तैयारी कर रहे हैं। अमृत जो होता है शक्कर और जो चीनी कहलाता है और पानी को मिला करके यह जो है सबको पिलाया जाता है, अपने भी पिए। और इस प्रथा को खानदे दिल पहल कहा पहुल कहा जाता है, खानदे दिल पहुल कहा जाता है। यह परीक्षाओं में खूब पूछा जाता है, इसको ध्यान रखिए। यह पांचों panch pyare भी पिए, अपने भी पिए और इनकी पत्नी जो है सो आपको इनको मदद करती हैं, जो आपको माता साहिब कौर हैं। यहाँ पर यह माता साहिब कौर जी हैं और यहाँ पर guru gobind singh जी हैं। तो यह जो है इस प्रथा को खानदे दिल पहुल कहा जाता है। यह खूब पूछा जाता है। उन्होंने कहा कि सिख पुरुष अपने नाम के आगे सिंह लाइन का टाइटल रखेंगे, महिलाएं अपने नाम में कौर लगाना शुरू कर दिए। और इसके बाद मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ कि पांच वस्तुएं जो है, जो आपको पांच ककार जो है सो पहनना अनिवार्य कर दिए सिख लोगों के लिए। आपको बता रहे हैं यहाँ पांच ककार एक पुरुष पहने हुए है और वह पांच ककार क्या है, तो सबसे पहला यह केश है। केश कौ से केश आप देख रहे हैं, कौ से कंघा है, कंघा यहाँ पर आपको यह कंघा है जो यहाँ पर लगता है, कंघा है। उसके बाद आपको कच्छा है, कच्छा है, कृपाण यहाँ पर आप देख रहे हैं कृपाण है, ठीक है ना, कृपाण है। तो यह जो है केस, कंघा, कच्छा, करा और कृपाण धारण करना जरूरी है, पांच ककार की ज़रूरत है। इस तरह से इन्होंने अस्सी हजार सैनिक की क्षमता वाला खालसा सेना तैयार कर लिया। आनंदगढ़, केसगढ़, लोहगढ़ और फतेहगढ़ किलों का निर्माण सोलह सौ अट्ठासी से सोलह सौ नब्बे के बीच में किया।
चौदह युद्ध लड़े, भगानी नौदौन जो सोलह सौ नवासी नब्बे में हुआ, इस दोनों में जीत हुई। आनंदपुर साहिब में बहुत मुठभेड़ हुई, लास्ट में इनको वहाँ से छोड़ना पड़ा। और चंपकौर जो हुआ और मुक्तसर सत्रह सौ चार में, चंपकौर सत्रह सौ चार में ही हुआ। तो चंपकौर में ही इनके दोनों पुत्रों की बलिदान हो गई, मार दिए गए। तो मुगलों के सेना से आलिफ खां के नेतृत्व में पहाड़ी राज्यों में सोलह सौ नब्बे में आक्रमण किया था। कहलपुर के शासक भीमचंद्र ने गोविंद सिंह से सहायता की प्रार्थना की, निवेदन किया कि भाई आप आइए और हमको बचाइए। तो नांदेड़ का युद्ध हुआ और उस नांदेड़ के युद्ध में आपको इन्होंने आपको काफ़ी उनको मदद किए थे। औरंगजेब की मृत्यु के बाद बहादुर शाह को बादशाह बनाने में मदद की थी, जिससे सरहद का नवाब वजीद खां घबरा गया। उसने दो पठानों को गुरुजी के पीछे लगा दिए और वह जो है अजीम खान को धोखे से हत्या कर, अजीम खान द्वारा इनको धोखे से हत्या कर दी गई। सात अक्टूबर सत्रह सौ आठ में गुरुजी नांदेड़ महाराष्ट्र में इनकी मृत्यु हो गई। आ, अगला गुरु इन्होंने कहा था कि अगला गुरु हम आ, की प्रथा अब खत्म हो जाएगी, यह मैं अंतिम गुरु हूँ, इसके बाद guru granth sahib ही आपको निर्देशन करेगा। तो दसवें गुरु अंतिम गुरु थे और अगला गुरु जो है guru granth sahib ही होगा। तो जय हिंद, जय भारत।